Hello, my name is Shubham Ruhela, professional mechanical engineer, along with a proud digital networker as well as video sales expert. So guys, अगर यूट्यूब पे मुझे पहली बार देख रहे हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी क्लिक कर लो, क्योंकि मेरी कोई ना कोई वीडियोस आपको एक पॉजिटिव रोड मैप दे सकती हैं। I am hundred percent sure about it. So guys, आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको पूरा मैसेज समझ में आएगा जो मैं मैसेज आपको आज कन्वे करने वाला हूं। तो थंबनेल में मैंने लिख रखा है, if you are not this you will fail. Yes guys, if you are not this you will definitely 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 fail in any field. So अभी जो वो फिल इन द ब्लैंक्स है, वो मान के चलते हैं जो थंबनेल में फिल इन द ब्लैंक्स है, आपके दिमाग में क्या आ रहा है, क्या वर्ड मैं अभी यहाँ आपके सामने बोलने वाला हूं? Just write in the comment section, just write in the comment section कि आपको क्या लग रहा है, if you are not this you will fail hundred percent. जो मैं आज आपको बताने वाला हूं, अपने प्रॉपर एक्सपीरियंस से बताने वाला हूं, पिछले डेढ़ साल के एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी में जो मैं हूं उससे मैंने क्या क्या चीजें सीखी हैं, क्या मुझे पता चला है कि अगर ये नहीं है तो you will definitely fail. So आपको क्या लगता है, please write in the comment section along with your name and city name. आपने आपका जो वर्ड है वो अपना नेम और सिटी नेम जरूर लिखना, क्योंकि मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा और इंटरेक्शन करते हैं थोड़े कमेंट सेक्शन को। So the answer is creativity. Yes guys, creativity. अगर आप आज के जमाने में क्रिएटिव नहीं हो तो आप कोई नया काम नहीं कर सकते। अब क्रिएटिव बहुत तरह के लोग होते हैं, होते भी हैं, कुछ लोग इंप्लीमेंट नहीं कर पाते। तो क्रिएटिविटी में मतलब आपको ये करना है कि किसी भी, देखो क्रिएटिविटी का मतलब ये नहीं है कि आपको कुछ नई चीज निकालनी है, नहीं। क्रिएटिविटी का मतलब ये भी होता है कि कोई पुरानी चीज को किसी नए अंदाज में लोगों के सामने पेश करना, दिस इज ऑल्सो क्रिएटिविटी. ठीक है, कुछ एग्जांपल्स लेके चलते हैं। एक अच्छा फोटोग्राफर हम किसको बोलते हैं? जो अच्छे क्रिएटिव तरीके से हमारी फोटोज क्लिक कर पाए। एक अच्छा यूट्यूबर हम किसको बोलते हैं? जो बहुत क्रिएटिव तरीके से हमें मैसेज, हमारा, हमारे सामने मैसेज पहुंचाते हैं। डॉक्टर विवेक बिंद्रा, कितना बड़ा नाम है उनका आज, क्यों? क्योंकि वो हर चीज को बहुत क्रिएटिव तरीके से हमारे सामने लेके आ, लेके आते हैं। क्रिएटिविटी का लेवल इतना बढ़िया है, वो हर चीज को इतने क्रिएटिव तरीके से रखते हैं हमारे सामने कि हमें वो चीज अच्छी लगने लग जाती है। <clears throat> दैट मीन्स लाइफ में आप कुछ भी कर रहे हो, आप कोई से फील्ड में हो, अगर आप क्रिएटिव नहीं हो तो आप हमेशा पीछे रहोगे। ध्यान रखना इस बात को। आज आप जोन से भी फील्ड में हो या फिर जिस भी फील्ड में आप जाना चाहते हो, उस फील्ड के जो एक्सपर्ट्स हैं, उस फील्ड के जो लीडर्स हैं, आप हमेशा देख लेना बहुत क्रिएटिव होंगे। उनके पास क्रिएटिव आइडियाज होंगे। ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये। प्लान सेम है, टारगेट सेम है, लेकिन प्लान्स अलग अलग है उनके पास पहुंचने के। वहां टारगेट सेम है, टारगेट तो भाई वहां पहुंचना ही पहुंचना है, लेकिन वहां पहुंचे कैसे? अगर प्लान ए नहीं चल रहा तो बी, बी नहीं चल रहा तो सी। क्रिएटिविटी तरीके से वो नए नए आइडियाज लोगों के सामने लेके आते हैं, जिससे एक नहीं चलेगा, दो नहीं चलेगा, तीन नहीं चलेगा, अरे टेंथ तो चलेगा, लेकिन चलेगा, क्योंकि they do have belief in them कि अरे ये क्रिएटिविटी नहीं चलेगी, दूसरी क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी लगा लेंगे, दूसरा कोई प्लान लगा लेंगे, क्योंकि वो क्रिएटिव है। सो इस बात को समझो, पिछले डेढ़ साल के experience के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं, मैंने भी कोई नई चीज नहीं करी है मार्केट में आगे, सारी चीज वही चीज करी है जो ऑलरेडी चल रही है मार्केट में, लेकिन कुछ अपने आइडियाज लगा के, कुछ अपनी थोड़ी सी क्रिएटिविटी लगा के, कुछ अपने नमक मिर्च लगा के जब मैं चीजें प्रेजेंट करता हूं लोगों के सामने तो लोगों को अच्छी लगती है और लोगों को लगता है ये तो नया आइडिया है, बट वो नया आइडिया नहीं है, आइडिया तो पुराना ही है। तो आइडिया कभी भी बनता नहीं है, मैं आपको बताऊं, आइडिया ना रिनोवेट होता है। कोई भी आइडिया, जैसे बहुत लोग, जैसे मुझे अगर मैं बात करूं, मैं, मुझे जो भी फेम मिला है वो Network Marketing से मिला है, बट मैंने कभी Network Marketing करी नहीं, मैंने करी है Digital Network Marketing। मैंने क्या कभी किसी के पास घूमने या फिर किसी को छोले भटूरे खिलाता फिर रहा हूँ और कॉफी पिलाता फिर रहा हूँ लोगों को, मैंने तो कभी नहीं किया ये काम इस तरीके से। काम किया Network Marketing ही है, लेकिन किया डिजिटल, डिजिटल तरीके से, Digital Network Marketing किया है, सो लोगों को लगता है बड़े क्रिएटिविटी तरीके से काम चल रहा है। काम वही है लेकिन काम को डिफरेंट तरीके से करना is creativity. So guys, अगर लाइफ में सीरियसली में सक्सेसफुल होना चाहते हो, whether you are in study, आप कोई सी फील्ड में, जिस फील्ड में, जो फील्ड आपको अच्छा लगता है उस फील्ड में जाना चाहते हो, सो सबसे बड़ा काम आपको ये करना है कि उस फील्ड के पहले तो अच्छी नॉलेज लेनी है, डीप डाउन रूट कॉजेज लेने हैं, डीप डाउन knowledge लेनी है। उसके बाद आप देखना कि इसको मैं किस तरह के से क्रिएटिविटी तरीके से मैं लोगों के सामने प्रेजेंट करूं, सो that लोगों को ये प्लान अलग तरीके से लगे। कुछ कुछ अगर हटके मार्केट में नहीं दोगे तो हमेशा पीछे रहोगे। Bitter truth of the society, अगर कुछ हटके नहीं करोगे तो हमेशा पीछे रहोगे, कुछ हटके करोगे तभी लोगों के सामने आओगे। और एक चीज मैं और बोल रहा हूं, जब आप क्रिएटिव आइडियाज अपने लोगों के सामने रखोगे ना, तो दस में से पांच लोगों को आपका आइडियाज ही पसंद नहीं आएंगे और वो आपको गाली भी देंगे। और यकीन मानना, जब लोग आपके अपोज में खड़े हो जाएंगे, यकीन मानना आप अच्छा काम कर रहे हो। जब लोग आपके अपोजिशन में आना चाह रहे हैं, भाई क्या कर रही है, ऐसा थोड़ी होता है, जब लोग ये बोलना स्टार्ट कर दें, समझ लेना आप अच्छा काम कर रहे हो, समझ लेना वो काम कर रहे हो जो एक्चुअल आपको करना है। सीरियसली बता रहा हूं, क्योंकि लोग नहीं चाहते वो आपसे ऊपर निकले, that's why वो फिर इस तरह का हेट फैलाना स्टार्ट कर देते हैं। So you stuck on your things and the main learning of this video is creativity. अगर क्रिएटिव नहीं हो, अगर क्रिएटिव नहीं हो तो हमेशा पीछे रह जाओगे। पीछे Oye mere champion लिखा है, क्रिएटिविटी थी ना, पचास आइडियाज के बाद ये मेरे को आइडिया आया, ये चला आके तब जाके चल रहा है ना Instagram पे। अगर यस Instagram पे मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया, Instagram पे फॉलो कर लो, क्योंकि वहां पे भी Oye mere champion की बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मैं डालता रहता हूँ और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे आके जल्द जैसे आप मेरे से कनेक्ट जरूर करिए, करिए Instagram पे भी, क्योंकि वहाँ भी बहुत अच्छी अच्छी videos, live videos, I G T V videos और रील्स में डालता रहता हूँ वहाँ, जिससे आ-, आपको मैं डेफिनेटली एक पॉजिटिव इंपैक्ट दे पाऊँ आपकी, आपकी लाइफ में। सो Oye mere champion कैसे आया, ये भी तो आया ना ऐसे ही, तो ये भी तो क्रिएटिविटी का ही पार्ट है ना। So you have to be creative in any field. जिस भी फील्ड में आप काम कर रहे हो उसमें आपको क्रिएटिव होना पड़ेगा। एक ये ऐसा वर्ड बताया ना मैंने आज आपको, क्रिएटिव, वो आपको बनना ही पड़ेगा। बहुत लोग बोलते हैं मैं क्रिएटिव ही नहीं हूं। अब आप क्रिएटिव क्यों नहीं हो? अब क्वेश्चन आता है कि भाई क्रिएटिविटी, मैं, मैं क्रिएटिव हुई नहीं, मैं कैसे बनूं क्रिएटिव? तो क्रिएटिव देखो, क्रिएटिव मतलब क्रिएटिविटी क्या होती है, आपके आउटपुट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। अब आप बोल रहे हो मेरे आउटपुट्स अच्छे नहीं आ रहे, that means आपके इनपुट्स ही अच्छे नहीं है।
आपके इनपुट्स ही अच्छे नहीं है तो आउटपुट्स कैसे अच्छे आएंगे? आप सेम तरह की चीजें अपने इनपुट कर रहे हो तो सेम तरह का आउटपुट ही तो निकलेगा, सोच के देखो। लेकिन कुछ डिफरेंट तरह की इनपुट्स आप लेने स्टार्ट करोगे तो डिफरेंट तरह के आउटपुट्स आने स्टार्ट होंगे कि नहीं? मैंने Network Marketing करना नेटवर्कर से कभी नहीं सीखा है, सीरियसली बताऊं। मैंने Network Marketing करना नेटवर्कर से नहीं सीखा भाई, कैसे करते हैं नेटवर्कर से, वो अपनी वही बातें बता रहे थे कि जाओ दस मीटिंग करके आओ, प्लान दिखा के आओ, ये करके आओ, वो करके आओ। मैंने कहा यार मैं भी अगर सेम काम करूंगा तो मुझे सेम रिजल्ट मिलेगा, क्यों ना काम यही करूं लेकिन कुछ डिफरेंट तरीके से करूं। जब उस टाइप से मैंने काम करना स्टार्ट किया तो मुझे रिजल्ट स्टार्टिंग में नहीं मिला, लेकिन जब मिला तो मैं संभाल नहीं पाया, तो रिजल्ट मिला मेरे को, क्योंकि I was creative at that time. आप क्रिएटिविटी लेके आओ थोड़ी सी। क्रिएटिविटी मतलब उसमें क्रिएटिविटी में कैसे हुआ, इनपुट्स मेरे अच्छे होने स्टार्ट हो गए। कुछ ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को मैंने फॉलो करना उसमें स्टार्ट किया जो कि नेटवर्कर्स नहीं थे, जो या तो कोई एंटरप्रेन्योरशिप में थे या कोई बिजनेस कोच थे, अच्छे लाइफ कोच थे। मैंने उनको देखना स्टार्ट किया वो किस तरह से काम करना, करने की बोल रहे हैं किसी भी काम को, तो उनका तरीका मैंने लिया और Network Marketing में लगाना स्टार्ट किया। बहुत लोग कहते हैं Network Marketing बेकार है, बट आज मैं जो भी छोटा मोटा मैंने लेवल अचीव किए हैं वो सब Network Marketing की वजह से अचीव किए हैं। सो मैं Network Marketing को बेकार कह नहीं सकता। And yes, network marketing is not a bad industry, it's a very good industry. लोगों को काम नहीं करना आता इसलिए उसको गाली देते हैं, क्योंकि जिसका काम, जिसको ये काम करना आता है उसका तो मस्त चल रहा है, मैं बता रहा हूँ। जिसको ये काम करना आता है ना वो तो मस्त लाइफ जी रहा है बिल्कुल, और इससे ज्यादा फ्रीडम किसी बिजनेस में नहीं है। मैं आपको ये बता दूं, मेरे अपलाइन सिर्फ थर्टी मिनट्स अ डे काम करते हैं, थर्टी मिनट्स अ डे। कोई होगा बिजनेस ऐसा तो थर्टी मिनट्स में काम हो जाए सारा, सोच के देखो। तो काम करने का तरीका नहीं आता आपको। बहुत हेटर्स होंगे, बहुत हेटर्स होंगे, अरे ये वो लूट लिया, फलाना हो गया, इतना हो गया। भाई तुम्हें काम ही नहीं करना आता, तुम्हारे अपलाइन ने तुम्हें बोल दिया ये करना है तो तुम वही कर रहे हो बस, अपना दिमाग तो लगाना ही नहीं ना। अपनी बुद्धि कब लगाओगे? जब तक आप अपनी बुद्धि नहीं लगाओगे, अपनी क्रिएटिविटी नहीं लगाओगे, अपने स्किल्स नहीं लगाओगे, अपने आइडियाज नहीं लगाओगे, अपने आइडियाज को फील्ड पे नहीं लेके आओगे, हमेशा पीछे रहोगे यार। तालियां बजाओगे फिर लोगों के लिए हमेशा। तो अगर तालियां बजवानी है तो you have to be creative. Creative कैसे बनोगे? अच्छे इनपुट्स लेना स्टार्ट करो। अच्छे इनपुट्स कहां से आएंगे? अच्छे लोगों को देखो, रोस्टर्स को देखोगे तो दिमाग में रोस्टर्स वाली चीजें ही आएंगी ना। रोस्टर्स को देखोगे भैया वो क्या कर रहा है, वो टिकटॉक पे उसको रोस्ट कर रहा है उसको, तुम वही चीज तुम देख रहे हो, तो इनपुट ही खराब है, आउटपुट कहां से अच्छा आएगा? करना तुम्हें बिजनेस है, मुझे एक बिजनेसमैन बनना है जी, है ना। वीडियो आप किसकी देख रहे हो? जो टिकटॉक को रोस्ट कर रहा है, जो इनको रोस्ट कर रहा है, इनको रोस्ट कर रहा है, फालतू की चीजें अपने दिमाग में इनपुट कर रहे हो, आउटपुट बिल्कुल बेकार। फिर बोलते हो मेरे से तो काम ही नहीं हो रहा, फिर बोलते हो मैं लकी नहीं हूं, मेरे पास स्किल्स नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है। अरे सब अपने से होता है भाई, सब कुछ अपने से होता है, आपको करना पड़ेगा। आपको इनपुट्स अच्छे डालने पड़ेंगे ही पड़ेंगे अपने अंदर, तभी इनपुट्स अच्छे डालने पड़ेंगे, तभी आउटपुट अच्छे आएंगे।
इनपुट बेकार, आउटपुट डबल बेकार, मैं बता रहा हूं आपको। तो इनपुट्स अच्छे डालना स्टार्ट करो, अच्छे लोगों को देखना स्टार्ट करो, जिस तरह जिस तरह के आप बनना चाहते हो वो देखो, वो किस तरह से लाइफस्टाइल जी रहे हैं, उनके क्या थॉट प्रोसेस हैं, उनको देखो। उनके थॉट प्रोसेस से कहीं ना कहीं इनपुट्स अच्छे जाएंगे, इनपुट्स अच्छे जाएंगे तो डेफिनेटली आउटपुट्स भी अच्छे जाएंगे। और आउटपुट जब अच्छे आने स्टार्ट हो जाएंगे ना, उनको कॉपी पेन लेके पेपर पर लिखना स्टार्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली क्रिएटिव आइडियाज भी आपके अंदर आना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि आप उस बाउंड्री के बाहर सोचना स्टार्ट कर दोगे कि अच्छे जब इनपुट्स आपके अंदर जाएंगे। Network Marketing करते हो, मत देखो नेटवर्कर्स को, कुछ ऐसे लाइफ कोचेस को देखो वो किस तरह से अपना बिजनेस कर रहे हैं और उनके आइडियाज उठा के अपने अपने अंदर इनपुट लेके आओ और यहां से फिर आउटपुट निकालो। दूर जो बाहर और लोग काम कर रहे हैं ना, वो किस तरह से काम कर रहे हैं, उनके अपॉर्चुनिटीज को देखो और उनसे सीखो कि काम कैसे कर रहे हैं। वो अपना लोग, वो लोग अपना काम किस तरह से कर रहे हैं, उनके आइडियाज अपने बिजनेस में लगा के देखो, रिजल्ट आएगा। डिफरेंट बनोगे तो डिफरेंट रिजल्ट आएंगे, डिफरेंट नहीं बनोगे तो डिफरेंट रिजल्ट कभी नहीं आएंगे। सो एट द एंड इस वीडियो में मैं ये बोलना चाहूंगा, if you are not creative you will lose the game hundred percent. एक जैसा काम करके थोड़े दिन सर्वाइव कर जाओगे फिर भी फेल होनी, फेल ही होना है। लेकिन खुद के ब्रांड्स बनाना स्टार्ट करो, खुद के ब्रांड्स बनाना स्टार्ट करो, खुद के अंदर कुछ ऐसी कैपेबिलिटीज लेके आओ जो लोगों में नहीं है, जो लोग चाहते हैं वही चीज लोगों को सिखाना स्टार्ट करो, ऑटोमेटिकली इन्फ्लुएंसर बन जाओगे, पता भी नहीं चलेगा। कई चीजें हैं गाइस, क्रिएटिव बनो, अच्छे इनपुट्स डालो, अच्छे आउटपुट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। अपने आइडियाज, जो भी स्टूपिड आइडियाज आते हैं उनको फील्ड पे लाने की कोशिश करो, कंसिस्टेंट रहो, you will definitely get results. And yes guys, at the end मैं एक चीज और बोलना चाहूंगा, if you want to book a one to one call with me, अगर आपको मेरे से बात करनी है individually, one to one Zoom meeting call करनी है, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से मेरे से अपॉइंटमेंट एक बुक कर सकते हो अपनी। आ, अपन थर्टी मिनट्स की कॉल करेंगे। If you are, if you need any type of assistance from my side, I am happy to share. So अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, कमेंट सेक्शन में मुझे प्लीज जरूर बताओ वीडियो कैसी लगी, क्या आप इंप्लीमेंट आज से करने वाले हो कि नहीं करने वाले हो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Let's become successful together. Bye bye.